नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। कर्मचारियों के लिए राहत भरी खबर, DA Arrear पर ताजा अपडेट। केंद्रीय कर्मचारी पेंशनर के लिए राहत भरी खबर है। 18 महीने के बकाया DA Arrear पर इंतजार जल्द खत्म होने वाला है। ताजा मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अगले महीने अगस्त में केंद्र की मोदी सरकार जनवरी 2020 से जून 2021 के बकाया 18 महीने के DA Arrear का भुगतान कर सकती है। इसके तहत कर्मचारियों के खाते में एक मुश्त डेढ़ लाख रुपए तक भेजे जा सकते हैं। उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर, विभिन्न पदों पर आयोजित होगी परीक्षा। MPPSC के उम्मीदवारों के लिए बड़ी खबर है। दरअसल मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा कई पदों पर भर्ती प्रक्रिया आयोजित की जानी है। इसके लिए आवेदन सोमवार यानी 11 जुलाई से शुरू होंगे। 11 जुलाई से शुरू होने वाले आवेदन के लिए नोटिफिकेशन पूर्व में जारी किया जा चुका है। 27 जून को जारी हुए नोटिफिकेशन के मुताबिक आवेदन करने की अंतिम तिथि 22 अगस्त रखी गई। उम्मीदवार 11 जुलाई 2022 दोपहर 12 से दिनांक 10 अगस्त 2022 दोपहर 12 बजे तक MPPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन भरने की पात्रता रखेंगी। शासकीय निजी कॉलेज छात्रों के लिए बड़ी खबर, राज्य सरकार भरेगी फीस। मध्य प्रदेश के कॉलेज छात्रों के लिए राहत भरी खबर है। बीकॉम, बीए, बीएससी से लेकर BE, medical courses, law courses, polytechnical diploma तक में प्रवेश लेने पर फीस राज्य सरकार भरेगी। इसका लाभ उन छात्रों को मिलेगा जिनके माता पिता दोनों की मृत्यु कोरोना की दूसरी लहर के दौरान हुई। ये नियम इसी सत्र से लागू होगा। इस स्कीम का फायदा लेने के लिए सभी संकाय के छात्र आवेदन कर सकते हैं। रेल यात्रियों के लिए अच्छी खबर, 12 और 15 जुलाई से फिर चलेंगी ये एक्सप्रेस ट्रेन। मध्य प्रदेश के रेल यात्रियों के लिए अच्छी खबर है। आज 10 जुलाई से फिर प्रदेश की एकमात्र हेरिटेज ट्रेन महू से फिर शुरू होने जा रही है। ये महू से कालाकुंड पाताल पानी की सैर करवाएगी। भोपाल बिलासपुर एक्सप्रेस और रानी कमलापति संतरागाछी एक्सप्रेस की सेवा 13 जुलाई से फिर बहाल की जा रही है। वहीं एक दो आठ पाँच तीन बटे एक दो आठ पाँच चार भोपाल दुर्ग भोपाल अमरकंटक एक्सप्रेस में एक अतिरिक्त स्लीपर कोच की सुविधा रविवार सोमवार दस ग्यारह जुलाई तक मिलेगी। एमपी को फिर मिलेगी बड़ी सौगात, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर से बनेगा लॉजिस्टिक हब। एक तरफ जहां मध्य प्रदेश में कई विकास कार्यों को तरजीह दी जा रही है, वहीं लॉजिस्टिक बनाने की तैयारी भी शुरू कर दी गई। इसी बीच एक और बड़ा तोहफा जल्दी मध्य प्रदेश के कई जिलों को बड़ी सौगात देने के लिए तैयार हो रहा है। दरअसल देश भर में होने वाले 11 नेशनल इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में कई कॉरिडोर का सीधा सीधा लाभ मध्य प्रदेश को मिलेगा। पहला टीबी फ्री जिला होगा इंदौर, प्रशासन ने बनाया 2025 तक का प्लान, ऐसे होगा काम। देश में क्लीन सिटी के नाम से मशहूर इंदौर लगातार कई नए आयामों पर काम कर रहा है। स्मार्ट सिटी का तमगा लेने की दौड़ शामिल शहर अब स्वास्थ्य के क्षेत्र में बेहतर काम कर रहा है। क्लीन सिटी के बाद अब इंदौर को टीबी फ्री शहर बनाने के लिए काम किया जा रहा है। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने तैयारी पूरी कर ली है।
प्रधानमंत्री आवास योजना क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश देश में अव्वल। प्रधानमंत्री आवास योजना के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश ने देश में पहला स्थान प्राप्त किया है। पिछले दिनों दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय शहरी विकास राज्य मंत्री कौशल किशोर ने इस उपलब्धि के लिए प्रदेश के अपर आयुक्त सत्येंद्र सिंह को पुरस्कार सौंपा। इसे लेकर नगरीय विकास और आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को बधाई दी। मंत्री भूपेंद्र सिंह ने पीएम आवास योजना के क्रियान्वयन में राष्ट्रीय स्तर पर सर्वोत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए मिले पुरस्कार पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार प्रकट करते हुए कहा कि योजना ने गरीब और मध्यम वर्गीय परिवारों की जरूरतों को तो पूरा किया ही, उन परिवारों की भावनाओं को भी छुआ है। अमरनाथ में अब नेट इश्यू, संपर्क नहीं कर पा रहे एमपी के 500 से ज्यादा यात्री फंसे। जम्मू कश्मीर में बादल फटने के बाद मध्य प्रदेश के 500 अमरनाथ यात्री फंस गए हैं। इसमें भोपाल के 150 यात्री शामिल हैं। ये सभी पिछले कई घंटों से शेखनाग, पंचतरणी, पहलगांव और बालटाल में रुके हुए हैं। न तो वे आगे बढ़ पा रहे हैं और न ही वापस लौटने दिया जा रहा है। दूसरी ओर इंटरनेट इशू भी बना हुआ है। इससे यात्री परिजनों से संपर्क नहीं कर पा रहे। इंदौर से अमरनाथ के लिए पांचवा और सीजन का सबसे बड़ा जत्था रविवार को रवाना होगा। कोरोना के लगातार बढ़ रहे मरीज, इंदौर भोपाल में मिल रहे सबसे ज्यादा मरीज। भोपाल समेत प्रदेश भर में कोरोना के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। भोपाल और इंदौर में सबसे ज्यादा मरीज मिल रहे हैं। शनिवार को भोपाल में तीन सौ पचानवे सैंपल की जांच में इक्कीस मरीज मिले। इसके बाद भी हाल ये है कि स्वास्थ्य विभाग की तरफ से इसे गंभीरता से नहीं लिया जा रहा। लक्ष्य के मुकाबले 25 से 30 परसेंट सैंपलिंग हो रही है। इंदौर शहर में शनिवार को भी अट्ठावन नए मरीज मिले। इस दिन सिर्फ चार सौ अट्ठावन नमूनों की जांच की गई थी। प्रदेश के इन 25 जिलों में आज जमकर बरसेंगे बादल। मध्य प्रदेश के कई जिलों में आज जमकर बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने इसके लिए ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। जिन जिलों के लिए अति भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया, उसमें राजधानी भोपाल समेत कई संभाग के जिले शामिल हैं। मौसम विभाग ने भोपाल, नर्मदापुरम संभाग के जिलों में अलर्ट जारी किया। वहीं खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर, धार, देवास, अशोकनगर, शिवपुरी में भी भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया। इसके अलावा अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, डिंडोरी, कटनी, जबलपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, सागर, दमोह में येलो अलर्ट जारी है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए clean news MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।